आज के इस वीडियो में साइंस के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस अपलोड किए जाएंगे। इससे पहले स्टूडेंट्स ने साइंस वन के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस अपलोड किए गए थे उसको रेफ़र किए थे और twenty to twenty five marks वहाँ से क्वेश्चंस रिपीट हुए थे। तो आज भी तीन पेपर्स अपलोड किए जाएंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है जो बोर्ड की तरफ से रिलीज़ हुए थे, तो इसको आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। You will at least score more than thirty marks by referring this. इसको हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्टिंग में आपका एम सी क्यू आता है। यहाँ पे पैटर्न थोड़ा अलग दिया हुआ है। पहले आपको एम सी क्यू आएगा और फिर ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएंगे। तो यहाँ पे कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दिए गए हैं, इसको आप लोग अच्छे से रेफ़र कर लो। जो फोर्थ क्वेश्चन है I T act, ये वाला टॉपिक आपको रिड्यूस्ड है, तो ये क्वेश्चन आपको रेफ़र नहीं करना है। Okay, next question number one B, multiple choice questions. तो ये क्योंकि थोड़ा पुराना है तो एम सी क्यू आपको पहले आएगा और नीचे वाला क्वेश्चन आपको जो ऑब्जेक्टिव है उसके नीचे आएगा। तो फर्स्ट सेकंड एम सी क्यू, जिस तरह साइंस वन के बारे में डिस्कस किया गया था कि क्वेश्चंस जो है फिजिक्स और केमिस्ट्री से प्रॉपरली बैलेंस होके आते हैं, इसी तरह साइंस टू के अंदर भी चार चैप्टर्स एनवायरमेंटल स्टडीज़ के हैं ई वी एस के, और छः चैप्टर्स biology के हैं। तो अगर आपका E V S part strong है तो आप लोग ई वी एस के क्वेश्चन अटेम्प्ट कर सकते हो और biology के क्वेश्चन को स्किप कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर यहाँ पे गिव साइंटिफिक रीजंस और टू मार्क्स के क्वेश्चन आएंगे। यहाँ पर कंबाइन दिया गया है और ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बोर्ड्स में भी रिपीट हो चुके हैं क्वेश्चन, तो इसको आप लोग अच्छे से स्टडी कर लेंगे। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ जो है प्री डिजास्टर मैनेजमेंट के ऊपर जो क्वेश्चन है ये रिड्यूस पार्ट है, आपको ये स्टडी नहीं करना है क्योंकि ये टॉपिक इस साल रिड्यूस हुआ है। Okay, next three marks question, और इस टाइप के जितने भी क्वेश्चंस आपको मिल रहे हैं इसको कंपलसरी आपको प्रैक्टिस करना, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस पेपर में आते ही आते हैं। आपको पेपर में हर जगह जगह पर सिम्बॉल्स दिखाई देते हैं, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपको ई वी एस के चैप्टर्स में मिल जाते हैं। और सोशल हेल्थ में भी काफ़ी ऐसे क्वेश्चंस है, डिजास्टर मैनेजमेंट में भी क्वेश्चंस है, एनवायरमेंटल मैनेजमेंट और टुवर्ड्स ग्रीन एनर्जी, ये चारों ई वी एस के चैप्टर्स में आपको सिम्बॉल से रिलेटेड या कुछ डायग्राम दिया गया रहेगा उससे रिलेटेड क्वेश्चन है और उसके बेस पे आपको आंसर सॉल्व करना होता है। तो थ्री मार्क्स के क्वेश्चंस के अंदर यहाँ पे आपको एनी फाइव करना होता है और सब में ज़्यादा ऑप्शन यहीं पे होते हैं और एट क्वेश्चन में से एनी फाइव करना होता है। आज का साइंस वन का पेपर काफ़ी ज़्यादा ईजी आया था, बहुत से बच्चे लोगों ने कमेंट्स किए कि उनका पेपर बहुत ईजी गया है और साइंस टू का पेपर भी ईजी ही रहता है, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, इसको अच्छे से प्रैक्टिस करना है। देखो यहाँ पे सोशल हेल्थ से ये क्वेश्चन आया है, which mental illness is shown in the picture given below, Which social message would you like to give through it. तो ये पर्सनल रिस्पॉन्स क्वेश्चन है, आप अपने ओन वर्ड्स में भी आंसर लिख सकते हो। बहुत सिंपल से यहाँ पर एक्सीडेंट हुआ है और उस पर्सन को हेल्प की ज़रूरत है, बट उसको हेल्प नहीं कर रहे लोग और सेल्फीज या फ़ोटोज़ निकालते बैठे हैं, तो ये बहुत कॉमन इशू है। ओके, नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन, यहाँ पर कंपलसरी एक क्वेश्चन केमिस्ट्री से पूछता है और एक क्वेश्चन ई वी एस से पूछता है। ई वी एस के चैप्टर है वो चैप्टर नंबर फोर, फाइव और नाइन, टेन। तो अगर ये चैप्टर आपने अच्छे से स्टडी कर लिए हो तो आपको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है, आप लोग या फाइव मार्क्स कम्प्लीटली ले सकते हो यहाँ पर। तो ये पहला क्वेश्चन बायोलॉजिकल पार्ट से पूछा गया है और सेकंड क्वेश्चन जो है देखो ये ई वी एस पार्ट का क्वेश्चन है। तो इस तरह से ये आपका पेपर सेट वन था। अब पेपर सेट टू पे आते हैं, तो तीन सैम्पल पेपर्स हम लोग आज देखेंगे यहाँ पर। इसको आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कर लो ताकि आपका अच्छे से प्रिपेयर हो जाए कल के पेपर के लिए। आप लोग यहाँ पे survival of fittest, why are the bryophytes are called as amphibians. तो एनिमल किंगडम जो चैप्टर है वहाँ से काफ़ी क्वेश्चंस आते हैं क्योंकि बहुत लेंथी चैप्टर है और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस वहाँ से पूछे जाते हैं। तो odd man out, true और फॉल्स, कोरिलेशन, इस तरह के क्वेश्चंस आपको मिलेंगे ऑब्जेक्टिव्स के अंदर। और एम सी क्यू भी बहुत सिंपल सिंपल से एम सी क्यू यहाँ पे पूछा गया है। ओके, आज के जो साइंस वन के एम सी क्यू थे थोड़े टफ थे, जो बच्चा प्रॉपरली टेक्स्ट बुक अगर स्टडी किया है तो वही इसको कर पाया होगा। तो एम सी क्यू ऐसी चीज़ है जिसको आपको थोड़ा स्टडी करना है क्योंकि वो थोड़े टफ आते हैं M C Q. Next two marks question, बहुत सिंपल सिंपल से क्वेश्चन देखिए। Write the forms to which the following food materials are converted after digestion. तो मिल्क किस में कन्वर्ट होता है वो सब लिखना है आपको। Sketch and label the diagram showing self and cross pollination. Okay, तो यहाँ से बहुत सिंपल से देखो यहाँ पर एक और बार आ गया, explain the meaning of symbols. तो पहले डिस्कस किया गया है सिम्बॉल्स जहाँ जहाँ पे आपको दिख रहा है उसको अच्छे से स्टडी कर लो क्योंकि उसके बेस पे क्वेश्चंस आपको आना ही आना है। और फर्स्ट चैप्टर तो हेरिडिटी एंड इवोल्यूशन, वहाँ से एक तीन मार्क्स का क्वेश्चन कंफर्म है, तो आप लोग उसका थ्री मार्क्स के क्वेश्चन अच्छे से कर लोगे। टेक्सचुअल क्वेश्चंस कंपलसरी आपको करना है और साइंस में तो टेक्सचुअल के अलावा बीच में से भी कोई क्वेश्चन पूछता है तो वो सब क्वेश्चंस यहाँ पे दिए गए हैं और सारे क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है, आप लोग उसको अच्छे से स्टडी कर लेंगे। लास्ट क्वेश्चन फाइव मार्क्स में, which process is shown in the above figure, describe in brief steps one two three four. आपको ये डायग्राम को एक्सप्लेन करना है जो बायोलॉजिकल पार्ट से आपका आया हुआ है। और सेकंड आपका social health disaster management chapter है, जो लास्ट के दो चैप्टर है वहाँ से क्वेश्चन है, डिजास्टर मैनेजमेंट का क्वेश्चन है। Which disasters are shown in the figure, तो ये मैन मेड डिजास्टर है या नेचुरल डिजास्टर है और उसको क्या क्या प्रिकॉशंस लेके फर्स्ट एड क्या क्या यूज़ करना है आपको, वो सब आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करना है। तो ये सेट टू था, तो ये सेट वन और सेट टू अभी हम लोगों ने देख चुके हैं। लास्ट सेट थ्री है, तो ये आपका सेट थ्री है। तो सेट थ्री में भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप लोग अच्छे से स्टडी कर लो। एक चीज़ जो बच्चा मिस्टेक कर रहे थे वो ये था कि आंसर्स किस तरह से लिखते हैं वो आपको पता नहीं होता है। आपको साइंस के अंदर पूरा स्टेटमेंट लिख के फिर अंडरलाइन करके आंसर लिखने की ज़रूरत नहीं है। डायरेक्टली आप लोग क्वेश्चन नंबर और जो ऑप्शन है, ए है तो ए, ए के सामने उसका आंसर लिखो या नहीं लिखो चल जाएगा। बट ये तरीका है आपका आंसर लिखने का। फिलअप की तरह आंसर आपको नहीं लिखना है। आपके मार्क्स वहाँ पे इस ऐसा करने से रिड्यूस भी हो सकते हैं, क्योंकि बोर्ड के जो रूल्स रहते हैं वो फर्स्ट पेज पे ही आपको दिए होते हैं। आज का आप लोग साइंस वन पेपर उठा के देख लीजिए, वहाँ पर भी ये इंस्ट्रक्शंस प्रॉपरली दिया गया है। तो बहुत सारे टॉपर्स बच्चों के मार्क्स क्या होते हैं, फिर लास्ट में कहीं पे कट करने मिलता नहीं है, तो फिर जो रूल्स फॉलो नहीं करते बच्चे इंस्ट्रक्शंस प्रॉपरली फर्स्ट पेज के, तो उसके बेस पे फिर मार्क्स कट होते हैं। यहाँ पे विजडम टीथ, वेस्टिजियल ऑर्गन और लंग फिश, तो इसके ऊपर तो एक्टिविटी टाइप क्वेश्चन से भी क्वेश्चन पूछता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला विजडम टीथ वाला वो सब। फिर सलाम मुंबई फाउंडेशन क्या काम करता है, तो इसमें दो काम आपको ढूंढ के लिखना है वो। State whether the following statement is true or false, answer in one sentence और write the type of asexual reproduction shown in the figure. तो अच्छे अच्छे क्वेश्चंस दिए गए यहाँ पर, और यहाँ पे पाँच एम सी क्यू है और पाँचों एम सी क्यू आपको अच्छे से रेफ़र करना है। नेक्स्ट, अब यहाँ पे आइए आप लोग, तो यहाँ पे एनी फाइव दिया गया है, बट जो न्यू पैटर्न है उसमें गिव रीज़न अलग हो जाता है टू टू मार्क्स का, और टू टू मार्क्स के क्वेश्चन जो सिक्स क्वेश्चन हो सिक्स मार्क्स आपको लिखना होता है वो अलग हो जाता है। तो write the factors affecting the environment, write two uses of biotechnology, biotechnology भी एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है। Identify the class of the animal shown in the figure, तो ये बैट का फोटो दिया गया है, कभी कॉकरोच का फोटो आता है। लास्ट ईयर बोर्ड में, सितंबर के बोर्ड में और मार्च के बोर्ड में, दोनों में से एक बोर्ड में कॉकरोच का क्वेश्चन आ गया था। और write what the sign indicates, देखो साइंस के क्वेश्चंस आपको हर पेपर में मिल रहे हैं, तो कितना इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। फिर एक फिगर दिया गया है और ये शायद आपका टुवर्ड्स ग्रीन एनर्जी का फिगर है, तो इसके बेस पे तीन क्वेश्चन पूछा गया है। और differentiate between mitosis and meiosis, तो डिफ्रेंशिएट जितने भी है सिलेबस के अंदर उसको अच्छे से कर लो, तो डिफ्रेंशिएट का क्वेश्चन एक आता ही आता है थ्री मार्क्स के अंदर। तो एक्सप्लेन इन ब्रीफ, यहाँ पे लामार्क्स प्रिंसिपल पूछा गया है। जो जो पार्ट ओमिट है उसको आप लोग स्टडी नहीं करेंगे। If frog population in paddy fields declines all of a sudden, तो क्या क्या होगा, ये आपका एनवायरमेंटल मैनेजमेंट जो चैप्टर नंबर फोर है उसी में ये सेकंड पेज पे ये दिया गया है। What is clean technology, why is it essential to ban plastic bags. फिर यहाँ पर एक फिगर दिया गया, उसके बेस पे तीन क्वेश्चन पूछे गए। ये सेम फिगर बोर्ड में वन मार्क्स के लिए भी एक फिलअप के तौर पे पूछा गया था, ठीक है। तो क्वेश्चंस काफ़ी रिपीट होते हैं बोर्ड के अंदर, आप लोग इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। लास्ट क्वेश्चन फाइव मार्क्स जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर observe the figure answer the given question. तो यहाँ पे रिप्रोडक्शन जो चैप्टर है लाइफ प्रोसेस वाला, वहाँ से कुछ क्वेश्चंस दिए गए, पांच क्वेश्चंस आपको दिए गए यहाँ पे। What does above figure indicate, ये फिगर क्या इंडिकेट कर रहा है। Then which human organs are involved in the process, name the hormones responsible for the process, after how many days these repetitive changes takes place. और लास्ट में a woman should stay away from others as her body is impure during this process, what is your opinion about this statement, elaborate it. तो इसको आपको elaborate करना है। लास्ट ई वी एस वाला क्वेश्चन है यहाँ पे। तो ये जो क्वेश्चन है ये आपको इस बार नहीं आ सकता क्योंकि ये I T act के बेस पे है। इसके अलावा जो दूसरे क्वेश्चन है वो आपको यहाँ पर आ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि रिड्यूस पार्ट है तो ये आपको स्टडी नहीं करना है। तो तीन साइंस टू के सैम्पल पेपर सेट अभी आपको दिए गए जो बोर्ड की तरफ से रिलीज़ हुए थे, उसको आप लोग अच्छे से प्रैक्टिस कर लो। जैसे आप आज twenty to twenty five marks score कर लिए थे जो पेपर्स अपलोड हुए थे, तो यहाँ से भी twenty to twenty five marks expected है कि क्वेश्चंस यहाँ से आ सकते हैं।